Welcome to my channel Best Knowledge. Today is my topic classification of microorganism. Guys, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है Classification of Microorganism. और पिछली वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया था स्ट्रक्चर यानी कि bacteria structure, morphology of bacteria. आज मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ Classification of Microorganism. तो मैं आपको इसके बारे में बता देती हूँ कि बैक्टीरिया जो है क्या है और इसकी डिटेल भी बता देती हूँ आपको। Bacteria are very small in size. Bacteria जो है वो काफ़ी स्मॉल होता है, इनका जो साइज होता है वो काफ़ी स्मॉल होता है। The while of measurement of bacteria is called micrometer. U M bacteria generally measure 0.2 1.5 U M in diameter and 3 to 5 U M in length. अब जो इसका है जो मेजरमेंट बैक्टीरिया को कॉल्ड माइक्रोमीटर कहा जाता है और ये बैक्टीरिया जनरली इसका जो मेजर होता है 0.2 से 1.5 यू एम डायमीटर होता है और ये 3 टू 5 यू एम इन इनकी लेंथ होती है। The study of morphology of bacteria requires the use of microscope. अब क्या है कि जो इसकी जो स्टडी की है मॉर्फोलॉजी की, मॉर्फोलॉजी की बैक्टीरिया की, तो इसमें क्या है कि इसने बोला कि इसको देखने के लिए बैक्टीरिया को हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, माइक्रोस्कोप की। हमें इसमें किसकी जरूरत पड़ेगी, माइक्रोस्कोप की। अगर आपको बैक्टीरिया देखना है तो इसे हम माइक्रोस्कोप में देखेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है bacteria are prokaryotic, prokaryotic unicellular organism. जो बैक्टीरिया होता है वो क्या होता है, प्रोकार्योटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता, होता है, which divide by binary fission and do not possess chlorophyll, but they can perform all essential function of life such as growth, metabolism and reproduction. इसमें क्या है कि जो ये डिवाइड होता है, बाइनरी फिशन डिवाइड होता है और, और ये क्या होता है, जब ये डिवाइड होगा तो क्या होगा, तो ये विखंडन से विभाजित होते हैं और इसमें क्लोरोफिल नहीं होता। बैक्टीरिया में क्या होता है, यहाँ पर क्लोरोफिल नहीं होता, लेकिन वे जीवन के सभी निमन जो भी कितने भी कार्य होते हैं वो कर सकते हैं, ठीक है, जैसे ग्रोथ, मेटाबॉलिज्म एंड रिप्रोडक्शन। जो बैक्टीरिया है वो क्या कर सकते थे, ग्रोथ, मेटाबॉलिज्म एंड रिप्रोडक्शन। ये था बैक्टीरिया। नेक्स्ट इसके बाद आता है वायरस। वायरस होता क्या है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो वायरस है वो क्या होता है और हम इसे क्या बोलते हैं वायरस को। जो ये वायरस है ये दूसरों की बॉडी पर पाए जाते हैं। जो ये वायरस होते हैं ये दूसरों की बॉडी पर पाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक वायरस को बनने के लिए, उसका प्रोडक्शन होने के लिए उसे दूसरे की बॉडी चाहिए होती है। वायरस को दूसरे की, अब इसको प्रोडक्शन करना है वायरस को, तो ये क्या करेगा, दूसरे की बॉडी को, बॉडी पर निर्भर रहता है, यानी कि डिपेंड रहता है, ठीक है। तो ये प्रोडक्शन होने के लिए उसे दूसरे की बॉडी चाहिए होती है। तो इन्हें तो इसका जो एग्जाम्पल है पोलियो वायरस और फ्लुएंजा वायरस, ये डिजीज वाले वायरस होते हैं, ठीक है। और मैं इसके बारे में बता देती हूँ आपको।
There is there is ultra microscopic organism. ये क्या होता है? अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म होते हैं that is not seen by ordinary light microscope. अब क्या होता है कि इसे हम ऑर्डिनरी लाइट यानी कि साधारण लाइट में के द्वारा भी नहीं देख सकते। जो ये वायरस है, जो माइक्रोस्कोप में क्या आपने देखा होगा जो लाइट होती है, हम उसमें भी इसे नहीं देख सकते। ये क्या होते हैं? They contain either DNA और RNA as a genetic material and multiply within living cells. अभी क्या होते हैं, ये एक जेनेटिक पदार्थ के रूप में डीएनए और आरएनए होते हैं, ठीक है, और जीवित कोशिका में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। और इसके बाद आता है they lack cell machinery for their replication and can not survive on their own outside passes pass cells. They are unaffected by antibodies. The size of virus range from 20 to 300 um in diameter. ये अपनी प्रकृति के सेल मशीनरी को लॉक करते हैं और पिछले सेल के बाहर अपने दम पर जीवित नहीं रह सकते। यह एक एंटीबैक्टीरियल द्वारा प्रभावित होते हैं, ठीक है। इनका जो साइज होता है, जो ये वायरस है, इनका जो साइज होता है वो क्या है, twenty to three hundred, three hundred U M in diameter होता है। ये इसका साइज है बैक्टीरिया का। इसके बाद आता है fungi. What is fungi? Fungi basically parasite होते हैं। जो ये फंजाई होते हैं ये बेसिकली पैरासाइट होते हैं और दूसरों की बॉडी पर रहकर फूड कंज्यूम करते हैं। और इनका जो वो कलर है वो डिफरेंट होता है, यानी कि एक अलग तरह का कलर होता है। मतलब ये ग्रीन कलर के नहीं होते हैं, ग्रीन कलर नहीं है, इनका जो कलर है वो ग्रीन नहीं है, इनका डिफरेंट कलर है, ठीक है। ये अपना फूड बनाने के लिए सनलाइट से तैयार नहीं कर सकते, इसलिए हम इसे हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहते हैं। अब बात करते हैं हम इसके फंजाई की। Fungi, the organism in kingdom fungi are eukaryotic cell and do not possess chlorophyll. They may be unicellular or multicellular. They possess ridged wall, cell wall made of chitin. They generally multiply by possess of conidia. ठीक है, और इसके बाद आता है दे डिवाइड एसेक्सुअली और सेक्सुअली और बाय बोथ प्रोसेस। अब इसमें बता रहा है जो किंगडम फंजाई में ऑर्गेनिज्म यूकैरियोटिक सेल होते हैं और क्लोरोफिल नहीं होते। इसमें क्या होता है कि क्लोरोफिल नहीं है, एक यह एक यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर बहुकोशिकाएं हो सकता है। ये क्या होता है, एक मल्टीसेलुलर और यूनिसेलुलर बहुकोशिकाएं हो सकता है। यह कठोर सेल यानी कि वॉल से बना होता है, जो चिटिन से बना होता है। यह जनरली मल्टीप्लाई से स्पोर्स और कोनिडिया को बढ़ाता है। वे अर्सवरली या सेक्सुअली या दोनों तरह से विभाजित करते हैं। ठीक है, ये था हमारा फंजाई। नेक्स्ट है पैरासाइट। इसके बारे में बता देती हूँ मैं आपको कि पैरासाइट क्या हो। अब बात हम करते हैं parasite. A parasite is a living organism which depend on a living host for nutrition, nourishment and shelter from another organism where it lives without giving any benefit to like host. अब इसमें ये बता रहा है कि एक पैरासाइट एक लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है। जो ये पैरासाइट होता है ये क्या होता है, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो न्यूट्रिशन और नरिशमेंट और एक अन्य जीव से शेल्टर के एक जीवित मेजबान पर डिपेंड करता है। ये क्या करता है, ये डिपेंड रहता है जहां पर होस्ट को कोई बेनिफिट दिए बिना रहता है, ये होस्ट को बिना बेनिफिट दिए रहता है। इसके बाद आता है host. That organism which has और the parasite, the parasite are classified into two types. अब क्या किया है ना कि जो ये ऑर्गेनिज्म है इन्होंने आगे टू पार्ट में डिवाइड किया है। फर्स्ट इसमें है प्रोटोजोआ, सेकंड इसमें मेटाजोआ। अब हम बात करते हैं protozoa. There are unicellular organism which may be और may not be notice it notice the presence of locomotory organism such pseudopodia, cilia, flagella. The nucleus is caused by the nuclear membranes, the chromatin. Most of the protozoa and parasite in nature. इसमें ये बता रहे हैं कि जो प्रोटोजोआ है वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो नोटिस हो सकते हैं, यानी कि नोटिस हो सकते हैं या नहीं। यह लोकोमोटिव अंगों की उपस्थिति को नोटिस करता है। न्यूक्लाइज न्यूक्लियर झिल्ली मेम्ब्रेन और क्रोमेटिन के कारण होते हैं। अधिकतर प्रोटोजोआ नेचर में परजीवी हैं। नेक्स्ट है इसका they multiply by binary fission और मल्टीपल फिशन और बाय सेक्सुअल मीन्स। ये बाइनरी फिशन या कई उपद्रव या यौन साधनों से मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, ये बाइनरी फिशन या कई उपद्रव यानी कि फिशन या यौन साधनों से मल्टीप्लाई करते हैं। आगे आता है मेटाजोआ। आगे है metazoa. There are multicellular organism and, and there further classified as. अब ये क्या है कि इसमें मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसके इन्होंने आगे थ्री नाम दिए हुए हैं। सबसे पहले इसमें आता है cestodes, long type like parasites, ये लॉन्ग टाइप के होते हैं। ठीक है, इसके बाद आता है trematodes, लीफ लाइक पैरासाइट, ये लीफ का जो शेप होता है उस टाइप में ये पैरासाइट होते हैं। इसके बाद आता है नेमाटोड्स, ये क्या होता है? सिलेंड्रिकल लाइक पैरासाइट, ये सिलेंड्रिकल शेप में पैरासाइट होते हैं। और मैंने आपको जो आज का जो टॉपिक है मेटाजोआ, और जो मेरा जो टॉपिक था जो मैंने आपको पिछली वीडियो में भी आपके करवा चुकी हूँ, structure of morphology of bacteria, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। और जो यूनिट है बैक्टीरिया के, ये मैंने आपको पूरी कंप्लीट करवा दी है और मेटाजोआ तक फिनिश हो गई है। और इसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे टॉपिक। और ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe जरूर कीजिए। Thank you so much.